Hello friends, good evening to all of you. स्वागत है एक बार फिर से आप सभी विद्यार्थियों का उत्कर्ष के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। कैसे हैं आप सारे लोग? और एक बार फिर से तहे दिल से आप सभी लोगों को रक्षाबंधन की ढेर सारी मुबारकबाद और शुभकामनाएं। सभी बहनों को भी मेरी तरफ से रक्षाबंधन की बहुत सारी बधाइयाँ। और ध्यान रखिएगा कि जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देखा होगा कि आखिरकार UPPCS CSAT 2024 के कैसे क्वालीफाई करें, इसकी बेस्ट स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए। मैंने दो वीडियो आपको ब-, आपके लिए बनाए। एक हमने बनाया कि अंतिम 70 दिनों में करंट अफेयर की तैयारी कैसे की जाए। फिर मैंने आपकी मांग पर एक वीडियो और बनाया कि अंतिम 65 दिनों में जीएस की तैयारी कैसे करें। लेकिन मेरे से किसी विद्यार्थी ने सीसेट के बारे में बात नहीं की कि सर सीसेट के लिए क्या करें, इसके बारे में मुझे एक सुझाव मिल जाए, एक स्ट्रेटजी इसके बारे में मिल जाए। और इस पर ध्यान भी नहीं दिया जा रहा है। सारे बच्चे इसमें जीएस पढ़ रहे हैं, history, geography, polity, economy, science, current affair सब काम कर रहे हैं। काम किस पर नहीं हो रहा है? सिर्फ करंट सीसेट पर काम नहीं हो रहा है। और अंतिम समय पर हर बार बच्चे यही गलती करते हैं, जब बचेगा 10 से 15 दिन, केवल 10 से 15 दिन वो सीसेट देख करके जाते हैं। इसलिए 10 से 15 दिन में न तो आप अच्छा से अच्छे से रिवीजन कर पाते हैं और न ही अपनी कमियों में सुधार कर पाते हैं और न ही अपनी कमियां जान पाते हैं। और अंततोगत्वा परिणाम ये होता है कि हर साल ऐसे कम से कम 2 से 4%, 5% बच्चे होते हैं जिनका सी सेट क्वालिफाई होता है, सॉरी जीएस क्वालिफाई होता है, लेकिन सी सेट में फेल हो जाते हैं। मैं 4-5% बच्चों की, उन बच्चों की बात कर रहा हूं जिनका जीएस क्वालिफाई हो जाता है, लेकिन इस वजह से प्रीलिम्स रुकता है कि सी सेट क्वालिफाई नहीं हो पाया। ऐसे तो बहुत बच्चे हैं जिनका सी सेट क्वालिफाई नहीं होता, लेकिन उनका जीएस भी नहीं होता। लेकिन चिंता उन बच्चों की नहीं है जिनका जीएस क्वालिफाई नहीं हुआ, सी सेट भी रुक गया। चिंता उन बच्चों की है हमें कि जिनका जीएस क्वालिफाई हो जाता है, जिसके लिए कितनी मेहनत करते हैं सभी विद्यार्थी, लेकिन सी सेट रह जाता है। ये उन्हीं बच्चों का रह जाता है जो बच्चे अंतिम समय पर सी सेट को लेकर गंभीर नहीं होते। तो सी सेट उत्तर प्रदेश पीसीएस के लिए एक महत्वपूर्ण पहलू है, ध्यान रखिएगा। है तो सी सेट केवल क्वालिफाइंग ही, ये आपका स्कोरिंग नहीं है, लेकिन क्वालिफाई करना भी एक चुनौती है। आखिरकार कैसे किया जाए सर? अंतिम अभी हमारे पास 60 दिन है, 60 दिनों में हम 1 घंटा भी अगर टाइम देते रहें तो भी हमारा सी सेट आराम से क्वालिफाई हो सकता है। लेकिन सवाल ये उठता है कि 1 घंटे का समय हम दें कैसे, किस प्रकार से दें, और 1 घंटा देना पड़ेगा और नहीं देंगे तो दिक्कत हो जाएगी। हाँ, कुछ विद्यार्थी ऐसे होंगे जिनको 1 घंटे भी नहीं देना पड़ेगा, वो आप अपना मूल्यांकन कर लेंगे। मूल्यांकन कैसे करें कि हमें 1 घंटे देने की आवश्यकता है या 2 घंटे देने की आवश्यकता है या देने की आवश्यकता नहीं है। सबसे पहला काम UPPCS का, सबसे पहला काम कीजिए कि UPPCS को लेकर के आप सी सेट के कम से कम पिछले 18 से तो पूरा उठा ही लीजिए।
दो हज़ार अठारह से 2018 से लेकर के अब तक, यानी कि तीन दो पांच साल, सबसे पहले पांच साल का पेपर उठाइए, फाइव इयर्स का, पांच साल का पेपर उठाइए और जीएस पेपर टू यानी केवल सी सेट का पेपर उठाइए और क्वेश्चन अपने पास रखिए, ओएमआर सीट रखिए, पांचों पेपर सॉल्व कर दीजिए अलग अलग समय पर बैठ के, उसको चेक कर लीजिए। ये क्या कर रहा हूं, ये मैं पहले पहले परीक्षण कर रहा हूं आपकी स्थिति क्या है। अपना आत्म मूल्यांकन करने के लिए पहले ये तय करो हमारी सी सेट में क्या स्थिति है और हमें क्या करने की आवश्यकता है, उसके लिए ये काम आपको करना पड़ेगा। इसलिए ध्यान रखिएगा, सबसे पहले पाँच साल का सी सेट का पेपर उठाइए और आप पाँच साल का पेपर लगा लीजिए। आपने पाँच साल लगाया पेपर, उसके बाद देखा कि पहले माइनस मार्किंग के बाद आपने देखा कि सर एक में मेरा पचास सही हो रहा है, एक में अड़तालीस सही हो रहा है, एक में बावन सही हुआ, एक में पचपन सही हुआ, एक में साठ सही हो गया। ये स्थिति है आपकी माइनस मार्किंग के बाद, तब आपको सी सेट पढ़ने की जरूरत नहीं है, हो जाएगा आपका। आपको सी सेट पढ़ने की जरूरत नहीं है। अगर ये स्कोर आपका पांच साल के पेपर में बगैर पढ़े जा रहा है तब आपको सी सेट पढ़ने की जरूरत नहीं है, केवल एक बार रिवीजन कर लीजिए, बस सारे पेपर लगा लीजिए, आप जाइए, आपका सी सेट हो जाएगा। लेकिन जिन विद्यार्थियों का ये करने के बाद देखा जा रहा है कभी तो उनका पैंतीस होता है, कभी उनका तीस होता है, कभी पच्चीस ही रह जाता है, कभी बीस भी चला जाता है और कभी चालीस हो जाता है, यानी कि दो बार हमारा क्वालिफाई हुआ, तीन बार क्वालिफाई नहीं हो पाया हमारे टेस्ट में जो मैंने पांच साल का पेपर लगाया। इसका मतलब है कि आपकी स्थिति बॉर्डर पर है और बॉर्डर पर रहने वाले विद्यार्थियों को लिए अभी से कम से कम एक घंटे आपको पढ़ना पड़ेगा, मिनिमम वन आवर्स आप देते रहिए। और ऐसे विद्यार्थी, एक तीसरा समूह भी हो सकता है इसका, एक इसका तीसरा समूह भी हो सकता है कि सर हमने पांच बार पेपर दिया कि एक बार बीस, एक बार अट्ठारह, एक बार सत्रह, एक बार सोलह, एक बार पच्चीस तक पहुंचा है, एक बार भी क्वालिफाई नहीं हुआ, लेकिन पंद्रह के ऊपर हम हैं। तो इसका मतलब है कि किया जा सकता है, अभी भी साठ दिनों में क्वालिफाई किया जा सकता है, लेकिन आपको अब इसमें दो से तीन घंटा बचे हुए समय में अब देना होगा। साल भर की बात नहीं, जो बचा हुआ साठ दिन का समय है उसमें दो से तीन घंटा देने होगा। तो हमने स्ट्रेटजी बताने से पहले UPPCS 2024 का सीसेट क्वालिफाई करने के लिए क्या करना चाहिए, इसको मैंने तीन वर्गों में बांट दिया। एक वर्ग ये वाला, एक वर्ग ये वाला, एक वर्ग ये वाला। सबसे पहला काम ये कीजिएगा, पांच साल का पेपर उठा करके सॉल्व कर लीजिए, उसका आंसर मिला लीजिए और अपने आप को चेक कर लीजिए हम किस समूह में आते हैं। अगर इस समूह में आते हैं, इस वर्ग में, तो पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं। इस समूह में आते हैं, एक घंटा अभी से पढ़ना स्टार्ट कर दिए, नहीं करेंगे तो सस्पेंस हो सकता है, हो सकता है आपकी स्थिति यही रह जाए। और अगर इस समूह में है और आप जीएस पढ़े जा रहे हैं, सीसैट को दरकिनार किए जा रहे हैं, तो आप अपने साथ चीट कर रहे हैं, धोखा कर रहे हैं, आप अपने आप को झूठी दिलासा दिला रहे हैं और जीएस पढ़ने का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। और आपको अभी से काम करना है बचे हुए 60 दिनों में, और कितना, डेली 2 से 3 घंटे। ये तो मैंने वर्ग बांट दिए बच्चों को, किनको कितना करना है। अब मैं बताऊंगा जिनको करना है कैसे करना है। दो ही समूह को करना है, इनको तो करना ही नहीं है। जो ये 50, 48, 52, 53, 60 वाले, इनको तो करना ही नहीं है। केवल क्वेश्चन सॉल्व करके चले जाइए बस। थोड़ा आईएएस का भी सॉल्व कर लीजिए। आईएएस का पीसीएस का सीसैट बहुत बड़ा अंतर होता है, लेकिन कुछ रीजनिंग के क्वेश्चन, कुछ इंग्लिश के क्वेश्चन देखने के लिए आप ऐसा कर सकते हैं। और बाकी लोग अब से काम करना स्टार्ट करें। सवाल उठता है काम कैसे करें, क्या हम सीसैट की कोचिंग ज्वाइन कर ले, 5 घंटे क्लास में बिताए? 5 घंटे क्लास में बिताना होता तो 1 घंटे कैसे मैं क्यों कहता। ये सेल्फ स्टडी से हो जाएगा भाई। यूट्यूब पर इतने सारे क्लासेस हैं, हो जाएगा। बहुत सारे माध्यम है। ये 20वीं सदी नहीं है, ये 21वीं सदी है। यहाँ पर कंटेंट की भरमार है, ठीक ठाक कंटेंट की भरमार। इतना मूल्यांकन करना आपको भी आता है कि कौन सा कंटेंट ठीक है, कौन सा कंटेंट ठीक नहीं। बहुत सारी क्लासेस यूट्यूब पर हैं। फिलहाल उत्कर्ष भी अंतिम समय पर इसके लिए कुछ ना कुछ यूट्यूब पर वीडियोस लेकर के आएगा, लेकिन उसके पहले भी आप अपने माध्यम से भी, सेल्फ एफर्ट के माध्यम से भी आप, आप काम कर, कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, हमने ये यहाँ पर 4 टॉपिक रखे हैं। बेस्ट स्ट्रेटजी इसकी क्या होगी, इसमें क्या-क्या टॉपिक आते हैं। एक इंटरपर्सनल स्किल यानी कि अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण, एक हिंदी, इंग्लिश, रीजनिंग, मैथ, यही आता है। लेकिन कितना आता है ये जानना बहुत जरूरी है कि किस पर हम कितनी कमांड बनाएं। अगर मैं बताऊं 5 साल का पेपर का मूल्यांकन करके, तो इनको मैंने 4 समूहों को अलग रखा है, जानबूझकर रखा है। तो इनकी संख्या आप मान सकते हैं, इन 4 समूहों की संख्या आप मान सकते हैं 70 से 75 क्वेश्चन आपके यहां से मिल जाते हैं। और अकेले इंटरपर्सनल स्किल से 25 से 30 क्वेश्चन आपको मिल जाते हैं, 25 से 30 क्वेश्चन मिलते हैं। और ये क्वेश्चन ऐसे होते हैं ना, देखने के बाद पूर्णतः ऐसा भी नहीं लगेगा हमें नहीं आता है, और देखने के बाद पूर्णतः ऐसा भी नहीं लगेगा कि मेरा मुझे आ रहा है और मुझे हो जाएगा। और आप वहां जाएंगे, टिक लगाएंगे, कुछ ना कुछ टिक लगाएंगे, और ये 25-30 क्वेश्चन आपके यहाँ के भी 10-12 बर्बाद कर देते। यही आपकी असफलता का सबसे मुख्य कारण है। तो सबसे पहले मैंने आपको क्या सिखाया कि 100 क्वेश्चन आपके सीसैट में आते हैं, जिसमें से क्वालिफाइंग आपका 33% है। तो इसका मतलब 33 क्वेश्चन हमें क्वालिफाई के लिए करना है। कितने क्वेश्चन करने हैं हमें क्वालिफाई के लिए? 33 क्वेश्चन करना है। और 1/3 इसमें माइनस मार्किंग भी है। है तो 33 का आंकड़ा कैसे पार किया जाए, इस रण-, रणनीति से समझेंगे हम लोग। तो हमने सबसे पहले देखा कहां से कितने क्वेश्चन आते थे। हमने कहा 25 से 30 क्वेश्चन इंटरपर्सनल स्किल, अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण से हैं। हिंदी, इंग्लिश, रीजनिंग, मैथ से मिलाकर के 70 से 75 है, मिनिमम 70 मैक्सिमम 75। अगर इसको हिंदी और इंग्लिश को मैं बांट दूं तो इन दोनों को मिलाकर के आपके क्वेश्चनों की संख्या हो जाती है 30, 15-15 कम से कम रहते हैं। इन क्वेश्चनों को अगर इनको अलग वर्ग में रख दूं रीजनिंग और मैथ को, तो इनकी संख्या हो जाती है लगभग 40, यानी कि इनकी 40 है, इनकी 30 है, यानी कि आप ये कहना चाहते हैं ये 20-20 क्वेश्चन तक आ जाते हैं, और आप ये कह सकते हैं ये 15-15 क्वेश्चन तक आ सकते हैं। ये कोई फिक्स नहीं है, दो चार क्वेश्चन कम और दो चार क्वेश्चन ज्यादा हो सकते हैं, दो चार क्वेश्चन कम और दो चार क्वेश्चन ज्यादा हो सकते हैं, इसमें किसी बात की कोई अतिशयोक्ति नहीं है। अब सवाल उठता है, पहले आप चेक करो कि आप कहां सेट बैठते हो। आपने चेक किया और अपना मूल्यांकन किया कि सर हमारी स्थिति हिंदी में और रीजनिंग में ठीक है, प्रॉब्लम इंग्लिश और मैथ में है, और अंतर्व्यक्तिक संप्रेषण बिल्कुल नहीं आता। तो ये घंटे पढ़ने के लिए इसीलिए कह रहे हैं। आप एक मार्केट में जाइए, मैं किसी दिन करंट अफेयर की क्लास में आपको बता भी दूंगा कि संप्रेषण की कौन सी अच्छी पुस्तक है जहां से क्वेश्चन फंस भी जाते हैं, जहां अच्छे से समझाया भी गया है और क्वेश्चन का अभ्यास भी। आज तो नहीं बता रहा हूं मैं, मैं आपको करंट अफेयर की क्लास में इसको बता दूंगा। एक पतली पुस्तक खरीद लीजिए, मैं कंपेल करके कह रहा हूं, जोर दे के कह रहा हूं, एक पुस्तक खरीद लीजिए और उस पुस्तक को आप पढ़िए, उस पर आधारित क्वेश्चन को सॉल्व करिए। अगर इस पर आप काम कर लिया, कुछ अच्छे टीचर की वीडियोस भी देख सकते हैं, यूट्यूब पर कुछ वीडियोस मिल ही जाएंगे, आप डालेंगे दो तीन चार क्लासेस देखिए, आप ये तय कर लेंगे कि किसकी क्लास हमें समझ में आ रही है। और एक पतली पुस्तक ले लीजिए, टीचर का क्लास और पुस्तक को अगर आपने पढ़ लिया तो इस 25-30 में मैं बता रहा हूं आपका 15-20 तो होने लगेंगे, 15 तो हो ही जाएगा भाई, नहीं 15-20 तो 15 हो ही जाएगा। जिनको कुछ नहीं आता उनकी बात कर रहा हूं, और जिनको कुछ थोड़ा बहुत आता है कायदे से मेहनत कर लिए, इस 25 से 30 में 20 प्लस भी किया जा सकता है, ध्यान रखिएगा। और यही सबसे बड़ा हार का कारण है, क्योंकि इसको लेकर कि आपकी रणनीति शून्य है, आप कोई काम नहीं करते इसको लेकर के, और एग्जाम में जाकर अटेम्प्ट करते हैं, काम कुछ नहीं करते, लेकिन एग्जामिनेशन में जाकर अटेम्प्ट करते हैं, इसलिए आपके जो हिंदी और रीजनिंग भी सही किया वो भी बर्बाद हो जाता है आपका। लेकिन मैं कह रहा हूं कि आज से ही आप एक मैगजीन, एक कोई बुक संप्रेषण की पतली सी खरीदिए, उसको पढ़िए, उस पर आधारित क्वेश्चन सॉल्व करिए, यूट्यूब पर कुछ टीचर्स के वीडियोस देख लीजिए, ठीक। अब आते हैं, बात यहां पर करते हैं। हिंदी और रीजनिंग एक ऐसा टॉपिक है जिस पर आधारित क्वेश्चन किए जा सकते हैं। हिंदी के लिए आदित्य प्रकाशन की एक बुक आती है, आदित्य प्रकाशन सब लोग जानते होंगे, ऐसा कोई नहीं होगा जो नहीं जानता होगा हिंदी के लिए। और हिंदी अमूमन बच्चों की सही होती ही है, क्योंकि पीसीएस देने वाले सब समीक्षा अधिकारी देते हैं, और समीक्षा अधिकारी देने वाले जो ग्रामर वाला 60 क्वेश्चन आते हैं वो सबको तैयार है। उसके अलावा सबको समान हिंदी का एक क्वालिफाई पेपर पीसीएस में करना है, उसके लिए वो गद्यांश भी पढ़े हैं, मुहावरे भी पढ़े हैं, अनेकार्थी के लिए एक शब्द पढ़े हैं, वर्तनी पढ़े हैं, सब कुछ किए हैं।
और एक बार थोड़ा सा केवल प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए, आदित्य प्रकाशन पढ़ लीजिए, तो आपके अगर इसमें पंद्रह क्वेश्चन आते हैं तो मैं कह रहा हूं कि गंभीर बच्चा पंद्रह कर सकता है पूरा, एक भी गलत नहीं होगा। और थोड़ा सा नॉन सीरियस है तो दस से बारह तो कर ही सकते हैं। और मैंने यहां पर कहा कि अगर यहां पर आप काम करते चलेंगे तो पंद्रह क्वेश्चन आराम से संप्रेषण में बनाइए। हम कह रहे हैं आप दस ही क्वेश्चन बना लीजिए हिंदी में। जो रणनीति बना रहा हूं उस पर काम करोगे ना, मुस्कुराते हुए सीसेट निकाल दोगे, मुस्कुराते हुए, कोई टेंशन की बात ही नहीं है। लेकिन काम करना पड़ेगा, ऐसे नहीं मुस्कुरा पाओगे। मुस्कुराने के लिए थोड़ा सा वर्क करना पड़ता है, थोड़ा सा बुरे दिन झेलने पड़ते हैं, तब खुशहाली के दिन आते हैं। संप्रेषण पर आपने काम कर लिया तो वहां पर पंद्रह पकड़ बना लिया आपने। हिंदी एक ऐसा विषय पंद्रह में दस बहुत आराम से, पंद्रह में पंद्रह भी किया जा सकता है, लेकिन मैं आराम वाले बता रहा हूं। मैं पंद्रह दस पच्चीस पहुंचा दिया आपको, पच्चीस पहुंच गए आपको। आठ क्वेश्चन की लड़ाई और है। दूसरा टॉपिक पकड़ो रीजनिंग, दूसरा टॉपिक पकड़ो आप रीजनिंग। रीजनिंग को लेकर के आप केवल क्वेश्चन देखो कि क्वेश्चन कहां से अमूमन आते हैं। कैलेंडर से क्वेश्चन आ रहे हैं, क्लॉक से क्वेश्चन आ रहे हैं, कोडिंग डिकोडिंग से आ रहे हैं, पजल से आ रहे हैं, सीरीज से आ रहे हैं, जहां से ब्लड रिलेशन से आ रहे हैं, जहां से क्वेश्चन आ रहे हैं उस टॉपिक का कॉन्सेप्ट पढ़ लो, कॉन्सेप्ट पढ़ लो। बहुत सारी क्लासेस यूट्यूब पर भरमार है रीजनिंग की, भाई इतनी मैराथन पड़ी है रीजनिंग की क्लासेस, किसी भी टीचर को देखकर जो टॉपिक चाहोगे उस टॉपिक पर पकड़ बना लोगे। एक क्लास क्लॉक की कर लो, एक क्लास कैलेंडर का कर लो, एक क्लास ब्लड रिलेशन का कर लो, एक क्लास कोडिंग डिकोडिंग का कर लो, एक सीरीज का कर लो और क्वेश्चन लगा दो। और अमूमन आप लोग जिस पृष्ठभूमि से आए रीजनिंग सबकी अच्छी होती है, रीजनिंग किसी की खराब नहीं होती है। और इसमें भी आप पंद्रह क्वेश्चन जो आपके रीजनिंग के यहाँ बीस क्वेश्चन तक आ जाता है। हम कह रहे हैं इस बीस में आप दस की कमांड बनाओ भाई, दस, केवल टेन की कमांड, आप पार हो चुके हैं। पंद्रह दस पच्चीस दस पैंतीस, ये संप्रेषण का था, ये संप्रेषण का था, ये आपका हिंदी का मैंने दस क्वेश्चन आपको दिए हैं, ये रीजनिंग का मैंने दिया है, और पंद्रह दस पच्चीस दस पैंतीस ये मिलाकर आप पैंतीस पहुंच गए, माइनस मार्किंग के बाद तैंतीस क्रॉस कर गए। और मैंने अभी दो विषयों की बात ही नहीं की, इंग्लिश और मैथ, जो कि लिए आपके लिए बहुत मुश्किल काम है। बहुत सारे विद्यार्थियों के लिए मैथ भी बहुत मुश्किल काम है और बहुत सारे विद्यार्थियों के लिए इंग्लिश भी बहुत काम है, बहुत मुश्किल का काम है। लेकिन कुछ विद्यार्थी ऐसे होंगे इसमें निसंदेह रूप से जो ये कह सकते हैं, सर मैथ में तो हम बीटेक रहे हैं, हमको मैथ की कोई चिंता नहीं है। अगर मैथ जिसकी चिंता नहीं है, अब सोचे ही ना, वो पैंतीस के पार पचास पहुंच जाएगा। अगर मैथ जिसकी चिंता नहीं है, कोई कहता है सर मैथ तो चिंता थी लेकिन मैं अंग्रेजी मीडियम में पढ़ के आया हूँ, मेरी इंग्लिश बहुत अच्छी है, मैं सीजीएल की तैयारी किया हूँ, दो बार सीजीएल मेंस दिया हूँ, मैंने सीजीएल की तैयारी करते हुए पूरा का पूरा ग्रामर पढ़ा है, active voice, passive voice, narration, noun, pronoun, adjective, verb, adverb, narration, active voice, common error सब किया है मैंने। मुझे आइडियम, फ्रेसेस, एंटोनिम, सिनोनिम सब बहुत अच्छे से आता है।
जो बच्चे ये बातें सारी अच्छी से बता देंगे, जिनको ये लगता है कि हमारा इंग्लिश को लेकर के भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, इंग्लिश में चाहे कॉमन एरर की बात हो, चाहे नरेशन की बात हो, चाहे एक्टिव वाइज या पैसिव वाइज की बात हो, वो हमारा कंप्लीट है, तब भी मुस्कुराइए कि आपकी इंग्लिश मजबूत है, तब भी आप 35 के पार 50 तक पहुंच जाएंगे। लेकिन एक समूह ऐसा भी है कि सर क्या बताएं, बदकिस्मती से ना हमारी अंग्रेजी अच्छी है ना हमारी गणित अच्छी है, अब हम क्या करें। देखिए, अब गणित अच्छी नहीं तो 60 दिनों में गणित अच्छी हो भी नहीं पाएगी। एकदम मैं साफ सुथरी बात करूंगा जो वास्तव में आपके लिए एकदम सही है। अब गणित नहीं हो पाएगी। उन समूहों की बात कर रहा हूं जिनको गणित नहीं आती, छोड़ दीजिए गणित को, गणित पर जाइए ही मत आप। अब आप काम करिए लीजिए इंग्लिश पर। इंग्लिश पर एक पुस्तक ही आती है, एक आती है नीतू मैम की पुस्तक आती है, नीतू मैम की पुस्तक आती है, इसको भी प्रेफर कर सकते हैं। या एक पुस्तक आती है a mirror of common error, a mirror of, a mirror of common error, common error. इन दो पुस्तकों को आप ले सकते हैं, इन दो पुस्तकों को आप ले सकते हैं, दोनों में से कोई एक, दोनों नहीं ले, दोनों में से कोई एक, नीतू मैम की या तो ये ले लीजिए। उसको लेकर के देखो भाई, अंग्रेजी तो वैसे सीखना है, नौकरी में जाना है, आगे काम पढ़ना ही है, काम करना ही है, तो थोड़ा बहुत अंग्रेजी सीखो। क्या सीखें? अरे सबसे पहले तो 18 से लेकर 22 तक जितने क्वेश्चन है सब रट डालो, कुछ आइडियम फ्रेजेस रट लो, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आप बेड ऑफ रोजेस भी नहीं जानते तो दिक्कत की बात है, तब दिक्कत की बात है कि आपको अ बेड ऑफ रोजेस का भी मतलब नहीं पता कि फूलों की सेज है ये। तो जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आपके हैं, रेड लेटर डे नहीं जानते तब भी दिक्कत है, ऑल इन ऑल नहीं जानते तब भी दिक्कत है, तब तो ये सब बेसिक बातें नहीं पता है। कुछ आइडियम फ्रेजेस, कुछ एंटोनिम्स, कुछ सिनोनिम्स, एक बार noun, pronoun, verb, adverb, preposition, conjunction देख लीजिए, आर्टिकल देख लीजिए कैसे सब लगाए जाते हैं, ए एंड द का प्रयोग कैसे है, प्रीपोजिशन का प्रयोग कैसे है, नाउन और प्रोनाउन का प्रयोग कैसे है, सिंगुलर प्लूरल का प्रयोग कैसे है। तो उसमें कॉमन एरर भी हो जाएंगे, कुछ वोकैबुलरी हो जाएगी, थोड़ा बहुत रूल देख लीजिए भाई, हाई स्कूल इंटर में पढ़ा है ना, active voice, passive voice, direct indirect, थोड़ा सा देख लीजिए। पैसेज वाला क्वेश्चन तो वैसे हो जाता है, छह छह क्वेश्चन तो पैसेज के आते हैं, छह क्वेश्चन अंग्रेजी में पैसेज के आते हैं जिसका उत्तर उसी पैसेज में है, थोड़ा दिमाग लगाना है, पांच से छह क्वेश्चन निकाल लेंगे। और आपको मैंने 35 तो पहुंचा ही दिया है, लेकिन वो रिस्क खत्म हो जाए इसलिए मैं चाहता हूं किसी तरीके से छह क्वेश्चन और बढ़ा लो आप, छह क्वेश्चन और बढ़ा लो, कहीं से बढ़ा लो, अंग्रेजी के गद्यांश से बढ़ा लो, यानी पैराग्राफ से बढ़ा लो, एंटोनिम सिनोनिम से बढ़ा लो, मैथ से बढ़ा लो, ये हो जाएगा। और जिनका बैलेंस है उनको तो चिंता करने की बात ही नहीं है भाई। 35 तो मैंने आपको इन तीन से पहुंचा दिया, उसके बाद थोड़ा सा क्या करो, इंग्लिश और मैथ्स को लेकर थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लो, तब भी आपका काम हो जाएगा।
बस। लेकिन एक बात ध्यान रखना, जिनको मैथ नहीं आती, अब 60 दिनों में मैथ नहीं आएगी, आपसे नहीं होगा। वो मैथ में इतना ताकत लगाने की बजाय हिंदी को मजबूत करें, रीजनिंग को मजबूत करें, संप्रेषण पर काम करें और इंग्लिश की कुछ चीजों को याद कर लें, जो बेसिक बातें हैं, आर्टिकल की, प्रीपोजिशन की, कंजक्शन की, नाउन की, प्रोनाउन की, एडजेक्टिव की, एडवर्ब की, नरेशन की, एक्टिव वॉइस की, पैसिव वॉइस की, आइडियम फ्रेजेस की, एंटोनिम्स की, सिनोनिम्स की, ये सब आप कर लीजिए। स्पेलिंग स्पेल्ट भी आ जाता है कई बार, तो स्पेलिंग स्पेल्ट, स्पेलिंग में गलतियां उसको आपको सुधारना होता है। तो इस रणनीति से काम करेंगे तो सीसेट से कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ना ही डरने की जरूरत है, आपका सीसेट पर काम हो जाएगा। तो मैंने तीन वर्गों में आपके समूह को बांटा है, तीनों के लिए अलग अलग रणनीतियां बनाई हैं, लेकिन एक काम हर विद्यार्थी को करना है इस संप्रेषण पर, जो आप नहीं करते इसीलिए आपका चिंता का विषय है। केवल आप हिंदी और रीजनिंग के भरोसे जाते हैं और हिंदी और रीजनिंग के भरोसे जाएंगे तो सीसेट क्वालिफाई नहीं होगा। संप्रेषण पर अगर 15 क्वेश्चन कमांड बना लिए तब हिंदी और रीजनिंग के भरोसे भी सीसेट आपका क्वालिफाई हो जाएगा। यही इतना काम करिए और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को अच्छे से लगाइए, अपनी कमी को महसूस करिए, अपना वर्ग ढूंढ लीजिए, हम किस वर्ग में आते हैं, उस वर्ग के हिसाब से मैंने तीनों वर्गों की अलग अलग रणनीति बताई है, उस रणनीति पर काम करिए, सीसेट हो पाएगा, हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और मैं खुद कोशिश करूंगा कि अंतिम समय पर UPPCS Utkarsh के चैनल पर अपनी सीसेट की पूरी टीम उतारूं, वहां पर भी आपकी मदद कुछ हो पाए। इस वीडियो को लेकर आने का सिर्फ एक मकसद था कि जो सीसेट को आप दरकिनार कर चुके हो, जो सीसेट के बारे में आप सोच ही नहीं रहे हो, उसको आप गंभीरता से लेना शुरू कर दें और उस पर काम करना प्रारंभ कर दें। ठीक है, तो मोस्टली बच्चों को कम से कम एक घंटा तो सीसेट पे अब देना ही चाहिए जो बचे हुए शेष समय पर। और ध्यान रखिएगा, अभी उत्कर्ष ऐप पर चल रहा है शिक्षा महोत्सव, और शिक्षा महोत्सव के अंतर्गत 15 अगस्त से लेकर 21 अगस्त तक आपको उत्कर्ष ऐप पर ढेर सारी छूटें मिल रही हैं। अठहत्तर प्रतिशत तक की छूट उत्कर्ष के सभी ऑनलाइन कोर्सेज पर है। निर्मल सर के जब जन्म दिवस के अवसर पर एन जी तेरह कूपन कोड यूज करने पर आपको तेरह परसेंट का अतिरिक्त डिस्काउंट मिल रहा है। अब केवल तीन दिन शेष हैं आपके इस ऑफर के लिए, जहां पर आपको क्विक रिवीजन बैच मिल रहा है, प्रैक्टिस बैच मिल रहा है, एमसीक्यूज बैच मिल रहा है, अर्जुन 3.0 का फाउंडेशन बैच मिल रहा है, समान अध्ययन का लाइव फ्रॉम क्लासरूम का फाउंडेशन बैच मिल रहा है। तो इन सारे बैचेस का लाभ उठाएं और अपनी तैयारी को और मजबूत बनाएं पूरी उत्कर्ष की टीम के साथ। यूट्यूब पर कमेंट करके जरूर बताइएगा सभी विद्यार्थी कि क्या ये वास्तव में इस रणनीति के साथ आप चलेंगे तो आपके लिए सीसेट की राह आसान हो पाएगी या नहीं। बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच।